कलर्स का मिर्च मसाले और लड़ाई जगडे से भरा हुआ रियालिटी शो बिग बॉस के हर एक फिनाले एपिसोड को काफी जोरो शोरो से और धुम धराके से सेलिब्रेट किया गया है जिसमें बिग बॉस के हर एक विजेता को सलमान खान ने एक शांदार और ग्रेंट अगर नहीं तो बने रहे हमारे साथ क्योंकि आज हम आपको बताने वाले हैं कि सलमान खाने किस विजेता का सेलिब्रेशन सबसे बेस्ट तरीके से किया है तो चलिए जौनते हैं उनके बारे में नमबर वन गौहर खान बिग बॉस सीजन सेवन की विनर रही अभिनेतरी गौहर खान का सेलिब्रेशन सलमान खान ने खुद अपनी और एली अबराहिम की परफोर्मेंस से किया था जिन्होंने इस एपिसोड को काफे ग्रैंट बना दिया था तभी तो ये फिनाले एपिसोड काभी यादगा रहा था नमबर टू श्वतातिवारी बिग बॉस सीजन फूर 1 ऐसा सीजन था जिसमें पहली बार को dipping विजयता रही थी जिहां श्वतातिवारि बिग बॉस की पहली लेडी विनर रही थी जिन इनका सेलिब्रेशन काफ़ी शांदार रहा था और जिसमें सल्मान खार ने विजयता को काफ़ी सस्पेंस के साथ अनौन्स किया था बिग बॉस सीजन 6 की विनर रही अभिने त्री उर्वर्शी धुलकिया का सेलिब्रेशन भी सलमन खाने काफी शांदार तरीके से किया था जहां पर चमक दमक तो थी साथ ही उर्वर्शी की पूरी फैमली भी आई हुई थी जिन्होंने इनके जीतने पर काफी खुशी जताए और इनके इस दिन को बेस्ट बनाया दिपिका ककर बिग बॉस सीजन 12 का फिनाले एपिसोड काफी जादा ग्रेंड रहा था जिसमें हमें दिपिका ककर और शिशंद की परफॉर्मेंस भी देखने को मिली थी जिसके बाद काफी सस्पेंस के साथ सल्मान खान ने दिपिका को इस सीजन का विनर अनाउंस किया था बिग बॉस सीजन 11 अपने फिनाले एपिसोड को लेकर भी काफी चर्चाओं में बना रहा था जिसमें हमें शिल्पा शिन्दे विनर के रूप में दिखाए दी थी जिनका सल्मान ने धूम धड़ाके के साथ और कई सारी बेस्ट परफोर्मेंस के साथ किया था एक बॉस सीजन 14 का फिनाले एपिसोड काफी धूम धड़ाके से भरा हुआ था जिसमें हमें रुपीना दिलाइक और राहुल वैद्य की दमदार परफोर्मेंस के साथ साथ ही दोनों में एक कड़ी टकर भी दिखाए देती थी जिसने इस एपिसोड का तापपान भी बढ़ा दिया था और जिसकी विनर रही थी रुपीना दिलाइक बिग बॉस सीजन एट की विनर गौतम गुलाटी का सेलिब्रेशन फरहाखा ने काफी शांदार तरीके से किया था जिसमें हमें गौतम गुलाटी की एक होट और सिसलिंक परफोर्मेंस देखने को मिले थी जिनका स्वागत भी काफी धुमधराके और जोरो शोरो से खिया गया था बिग बॉस सीजन 15 की विनर तेजस्वी प्रकाश का सेलिब्रेशन भी काफी ग्रैन था जिसमें हमें बिग बॉस के सभी विनर के साथ साथ शेहनाज गिल की शांदार परफोर्मेंस भी देखने को मिली थी इन्होंने इस सीजन को और भी स्पेशल बना दिया था अब बात करते हैं बिग बॉस के उस विजटा के बारे में जिनका सेलिब्रेशन सबसे ज़्यादा बेस्ट रहा था तो और कोई नहीं बल की बिग बॉस सीजन 13 के विनर सिधार्थ शुकला थे और इस सीजन में हमें हर एक अंटेस्टेंट ने बेमिसाल परफोर्मेंस दी थी जिसकी वज़े से ये सीजन काफी ज़्यादा ग्रैंट बन गया था तो दोस्तों आपको बिग बॉस के किस वज़ेता का फिनाले सेलिब्रेशन अच्छा लगा आप हमें कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट करके ज़रू बताएं और साथ ही ऐसी ही तमाम खबरे जानने के लिए आप हमारे चैनल को सबस्क्राइब करना ना भूले